खजूरी रविवार, पाम संडे उस दिन को बोलते हैं जब प्रभु यीशु मसीह आखिरी बार यरूशलेम नगर में प्रवेश किया। और जब यीशु मसीह ने प्रवेश किया आखिरी बार तो <clears throat> राजा के समान यीशु मसीह का स्वागत हुआ। मती, मरकुस, लूका, यूहन्ना चारों सुसमाचारों में इसका वर्णन है। बाइबल के अंदर मती, मरकुस, लूका, यूहन्ना चार सुसमाचार की किताबें हैं, चारों के अंदर इस घटना के बारे में लिखा हुआ है। इस घटना में हम यही पढ़ते हैं, यीशु मसीह ने आखिरी बार यीशु यरूशलेम में प्रवेश किया। लोगों ने यीशु मसीह का कपड़े बिछाकर, अपने कपड़े बिछाकर, टहनियों को बिछाकर और हो, होसन्ना चलाते हुए यीशु मसीह का एक राजा के रूप में स्वीकार किया। इस दिन खजूरी रविवार के दिन एक सच्चाई को हम देखते हैं। We look at one reality. एक सच्चाई को हम देखते हैं जो वहां पे दिखाई गई। एक सच्चाई को हम देखते हैं जो उस दिन प्रस्तुत हुई। वो वो सच्चाई क्या है? वो सच्चाई ये है, यीशु मसीह राजा है। तो लोग जो कर रहे हैं कुछ गलत नहीं कर रहे। लोग यीशु मसीह के लिए चिल्ला रहे हैं, उसकी स्तुति कर रहे हैं, धन्य है वो जो यीशु मसीह के, जो परमेश्वर के नाम पे आता है। कहने का मतलब धन्य है वो जो प्रभु के समान आता है, या धन्य है प्रभु जो आता है। इस प्रकार वो चिल्ला रहे थे, नारे लगा रहे थे, होसन्ना चिल्ला रहे थे, जिसका अर्थ है प्रभु हमें बचाता है, प्रभु हमें बचा, ये उसका अर्थ है। और इस प्रकार वो एक राजा के रूप में, जैसे आज के <clears throat> जमाने जमाने में अगर कोई बड़ा राजा हमारे बीच में आए तो उसको एक रेड कारपेट, एक लाल रंग की इस प्रकार की एक मैट्रेस बिछा के उसका स्वागत करते हैं। उसी प्रकार उस जमाने में इस बड़े भव्य तरीके से यीशु मसीह का एक राजा के रूप में स्वागत किया गया। यीशु मसीह राजा है वो कह रहे हैं, और वो गलत नहीं कह रहे हैं, पर उनके ये सही बात कहने में भी एक मिस्टेक थी, एक एक प्रॉब्लम थी। क्यों? क्योंकि उनकी समझ में एक मिसअंडरस्टैंडिंग थी। यीशु मसीह राजा है कह रहे थे, सही कह रहे थे, बट उसमें भी एक गलत सोच काम कर रही थी। वो गलत सोच क्या थी? वो गलत ये सोच थी, उनको लगता था यीशु मसीह धरती का राजा है। जैसे धरती के राजे होते हैं वैसा यीशु मसीह भी एक संसारिक राजा है, उनको ऐसा लगता था। अब ध्यान से सुनो, इज़राइल के लोग उस जमाने में रोमी साम्राज्य के गुलाम बन चुके थे। रोमी साम्राज्य के लोग इज़राइल के ऊपर राज करते थे। जिस प्रकार हमारे देश की आज़ादी को लड़ने के लिए महात्मा गांधी ने बहुत बड़ा काम किया, और भी बहुत से लोगों ने, सुभाष चंद्र बोस है, भगत सिंह है, अलग-अलग लोगों ने क्रांतिकारी राजा के रूप में काम किया, क्रांतिकारी क्रांतिकारी नेता के रूप में काम किया। उसी प्रकार इज़राइल के लोग सोचते थे यीशु मसीह हमारा राजा है जो हमें इज़राइल के राज से मुक्त करेगा और ये हमें आजादी दिलवाएगा।
इज़राइल के लोगों को लगा कि यीशु मसीह को अगर हम राजा घोषित करेंगे, इसको अपना राजा बनाएंगे, तो यीशु मसीह हमें गुलामी से आजाद करेगा, रोमी साम्राज्य से हमें आजादी दिलवा देगा। ये उनकी समझ थी। वो यीशु मसीह को खाली धरती का राजा समझते थे या संसारिक राजा समझते थे, संसारिक नेता, क्रांतिकारी नेता, आजादी दिलवाने वाला नेता समझते थे। और वो कहते थे ये तो नेता बहुत बढ़िया है, अगर ये नेता अगर हमको, अगर हमको आजादी दिलवा दे बहुत अच्छा होगा, और ये तो राजा चमत्कार भी करता है। लिखा है उनके यीशु मसीह के चमत्कारों की वजह से उसको राजा घोषित किया। यीशु मसीह अद्भुत चमत्कार कर रहा था, बीमारों को शब्द बोलकर, हाथ लगाकर, अंधों की आंखों पे हाथ उंगलियां लगाकर यीशु मसीह अंधों को आंखें देता था, लंगड़ों को चला देता था। यीशु मसीह मुर्दों को जीवित कर देता था। पांच रोटी दो मछलियों से बीस हजार लोगों को खाना खिला दिया। उनको लगा ये तो बहुत बढ़िया डील है, इसको राजा बनाओ, ये हमारे दुख दर्द भी दूर करेगा, बीमारियां दूर करेगा, चमत्कार करेगा और हमें अंग-, अ, रोमी साम्राज्य से हमको आजादी भी दिलवाएगा। यीशु मसीह स्वर्ग से आया है, स्वर्ग से धरती पे आया है, धरती के लोगों को स्वर्ग के परमेश्वर के बारे में सिखाने और बताने आया है। धरती के लोगों को स्वर्ग से कोई लेन देन नहीं है। बस हमें तो धरती की आशीषें दे दो, हमें संसारिक बरकतें दे दो, हमें संसारिक ब्लेसिंग्स दे दो, हमें संसारिक खुशियां, आजादी, बीमारियां हमारी दूर कर दो। लोगों को यही चाहिए। और ये गलती थी। घोषणा सही थी, राजा है, बट समझ ग-, गलत थी। दे वर शा-, वो चिल्ला सही चीज को रहे थे, यीशु राजा है, यीशु राजा है, सही चीज को बोल रहे थे, लेकिन गलत समझ के साथ। मेरे प्रियो, आज आप और मैं भी यीशु मसीह को केवल धरती की आशीषें देने वाला गुरु समझते हैं। हम, हम भी यीशु मसीह को सिर्फ और सिर्फ एक हमें अमीर बनाने वाला, बीमारियां दूर करने वाला, चंगाइयां देने वाला, हम भी यीशु मसीह को यही समझते हैं, हमारे बच्चों के एग्जाम पास करवाने वाला, हमारे बच्चों की नौकरियां लगवाने वाला, हमारी बीमारियां दूर करने वाला, हम भी उसको इतना ही समझते हैं। बहुत बार हमारी सोच भी ऐसी ही है। और खास तौर पे मैं तो जब तक हूं इस बात को बोलूंगा कि यूट्यूब पर दिखने वाली मसीहत जो बिकती है उसको खरीदना बंद करो। यूट्यूब पर झूठी मसीहत बिकती है, जो झूठे भविष्यद्वक्ता फैल चुके हैं पूरी दुनिया में और इंटरनेट को भर दिया है झूठी शिक्षा के साथ। यीशु मसीह के पास आओ, सब ठीक हो जाएगा। और हम उसको खरीदते हैं। जो हम पढ़ रहे हैं, इसके बाद अगले दिन यीशु मसीह ने मंदिर में गया और यीशु मसीह ने वहां पे मंदिर में धंधा करने वालों के सारे दुकानों को तोड़-फोड़ कर दिया, लिखा है। और प्रभु ने कहा, तुमने मेरे पिता के प्रार्थना के घर को तुम लोगों ने डाकुओं की, डाकुओं की खो बना दिया है, तुम यहां पर धंधा करने लगे हो।
ध्यान रखो मेरे प्रियो, जो वचन का प्रचार नहीं करते उसको तुम कलीसिया भी नहीं कह सकते हो। जहां पर वचन का सीधा सीधा और खरा प्रचार नहीं होता है उसको मत सुनो, वरना हम भी उन लोगों के समान बन जाएंगे जो चिल्ला तो सही बात को रहे हैं लेकिन जिनकी समझ गलत है। ये लोग भी ऐसा ही कर रहे हैं, यीशु मसीह राजा है, यीशु मसीह राजा है, लेकिन कौन है यीशु मसीह ये अब तक समझ में नहीं आया है, क्योंकि उनकी आंखें नहीं खुली हैं। वो यीशु मसीह कौन है, किस प्रकार का राजा है, कहां से आया है ये राजा, इसका राज्य कैसा है, उसके बारे में कोई ज्ञान नहीं है लोगों को। तो मेरे प्रियो, वहां पर एक सच्चाई थी, यीशु मसीह राजा है, वो तो सही है, लेकिन वो किस प्रकार का राजा है इसके बारे में वो नहीं जानते हैं। दो प्रकार के लोग थे वहां पर उस भीड़ में। वो त्योहार का मौसम था, त्योहार का समय था। यरूशलेम नगर में सिर्फ यरूशलेम के लोग नहीं थे, दूर दूर अलग अलग गांव, शहरों, दूसरे देशों के लोग तक वहां मंदिर में आराधना करने के लिए आए हुए थे, क्योंकि बहुत बड़ा जश्न का माहौल था वहां पे। दो प्रकार, जिस दिन यीशु मसीह आया, अंतिम बार यरूशलेम नगर में प्रवेश किया, अब नहीं जाएगा वापस, अब तो वो यरूशलेम में आया है, अपनी जान देने के लिए आया है, क्योंकि यरूशलेम नगर कुर्बानी चढ़ाने का नगर है। यरूशलेम नगर में बलिदान चढ़ाया जाता है जानवरों का। इस बार कुछ अलग होगा, इस बार जानवर का बलिदान नहीं चढ़ेगा। यीशु मसीह स्वयं परमेश्वर का मेमना बन के आया और उसने कहा, इस बार जानवर नहीं, मैं अपने आप को बलिदान करूंगा दुनिया भर के पापों की माफी के लिए। और यह घटना घटने वाली थी, इसलिए यीशु मसीह का यरूशलेम में आना एक, it was going to be a big deal. ये बहुत बड़ी बात होने वाली थी कि यीशु मसीह यरूशलेम में आने वाला है, और आ चुका था यीशु मसीह, और लोगों ने किया उसका स्वागत। यीशु मसीह ने भी उनको रोका नहीं। अभी थोड़ा सा ध्यान से सुनना। दो प्रकार के लोग थे। जो पहला ग्रुप था, आम जनता है, द जनरल पब्लिक, आम जनता है, और वो यीशु मसीह की तारीफ कर रही है, होसाना चला रही है। पता होसाना शब्द का मतलब क्या है? परमेश्वर बचा, परमेश्वर बचाने वाला। होसाना शब्द चिल्लाना किसी के लिए मतलब उसको परमेश्वर करार देना। ये बहुत बड़ी बात है अगर हम किसी के लिए होसाना कहते हैं। और लोगों ने यीशु मसीह के लिए होसाना कहा और चिल्ला रहे हैं, धन्य है वो जो प्रभु के नाम से आता है। मतलब धन्य है वो जो प्रभु के वहां से आता है, जो प्रभु के घर से आता है, या धन्य है प्रभु जो हमारे बीच में आ गया है। उसकी जय जयकार हो, उसकी तारीफ हो, उसकी स्तुति हो। चिल्ला रहे हैं। जिस प्रकार यीशु मसीह का स्वागत कर सकते थे किया, टहनियां उठाकर यीशु मसीह का स्वागत किया, रास्ते में बिछा दिया, कपड़े बिछा दिए, चिल्ला चिल्ला कर यीशु मसीह की तारीफ की है।
दो गुट थे, दो तरह के लोग थे। पहला आपने देख लिया, दूसरे कौन थे वो लोग? फरीसी लोग थे, जो आत्मिक अगुवे थे, जो धर्म के ठेकेदार थे, जो आत्मिक गुरु थे, जिनको फरीसी कहा जाता था। यहूदियों के धर्मशास्त्र के बड़े-बड़े प्रोफेसर, पीएचडी करने वाले जैसे लोग थे, यहूदियों के धार्मिक अगुवे थे। वो क्या कर रहे हैं देखो जरा, 19 के 38 में देखते हैं इसको, 39 में पढ़ो जरा, 39 में से सब पढ़ेंगे, 1 2 3 सब पढ़ें। तब भीड़ में से कुछ फरीसी उससे कहने लगे। फरीसी कौन है? आत्मिक अगुवे, धार्मिक अगुवे। यीशु मसीह से कहने लगे, क्या कहने लगे बोलो, सब जोर से बोलेंगे, क्या लिखा है? हे गुरु, अपने चेलों को डांट। अब ध्यान दो, जो फरीसी है ना, ये अच्छे से वचन जानते हैं। फरीसियों को पता है आत्मिक जो शब्द हैं होसाना, इनका अर्थ क्या है वो जानते हैं, क्योंकि वो थियोलॉजियंस हैं, धर्म वैज्ञानिक हैं, शिक्षक लोग हैं। उनको पता है कि बाइबल में लिखा हुआ है कि होसाना जो शब्द है ना, वो केवल परमेश्वर के लिए बोला जाता है, किसी इंसान के लिए नहीं बोल सकते। इसलिए उनके अनुसार अनर्थ हो रहा है। आम जनता किसकी जय जयकार कर रही है बोलो? आम जनता किसकी जय जयकार कर रही है? यीशु मसीह की। फरीसी लोग यीशु मसीह को कुछ नहीं समझते और आम जनता यीशु मसीह को होसाना होसाना बोल रही है। सुनने वाले फरीसियों को पता है, क्योंकि वो धार्मिक अगुवे हैं, उनको वचन आता है, उनको पता है अरे भैया ये अनर्थ कर रहे हैं। होसाना शब्द जो है ना, ये केवल परमेश्वर के लिए बोला जाता है। यीशु मसीह तो यूसुफ का पुत्र है, मरियम का पुत्र है, इसके बहन भाई तो हमारे आसपास घूमते हैं और ये तो नासरत का रहने वाला है। यहां से क्या अच्छा निकल सकता है? आपको याद होगा, उनको लगता है ये तो अनर्थ हो रहा है। भैया परमेश्वर की स्तुति यीशु को मत दो, क्योंकि वो अच्छे से जानते हैं ये जो शब्द है ये परमेश्वर के लिए है। और इसलिए यीशु मसीह को ही बोल रहे हैं, यीशु, उनको तो बोलने से शायद कुछ नहीं हुआ होगा, तो यीशु मसीह को बोल रहे हैं, यीशु इनका मुंह बंद करवा, क्योंकि ये अनर्थ बोल रहे हैं, ये तेरे लिए होसन्ना शब्द बोल रहे हैं। यीशु क्या तुझे नहीं पता कि ये, कि ये शब्द तो परमेश्वर के लिए इस्तेमाल किया जाता है? तो यीशु मसीह क्या उनको रोक रहा है? यीशु मसीह क्या बोलता है? बल्कि अगर ये नहीं बोलेंगे तो पत्थर चिल्ला उठेंगे। हालेलुया।
अगर ये लोग मेरी स्तुति नहीं, अगर मैं इनको बंद कर भी दूं ना, तो ये सच्चाई बोल रहे हैं, मैं हूं स्तुति के योग्य, मैं हूं परमेश्वर, मैं हूं गुरु, मैं ही हूं जो परमेश्वर के नाम से तुम लोगों के बीच में तुम्हें बचाने के लिए आया हूं। तो यीशु मसीह ने उनका मुंह बंद नहीं किया, यीशु मसीह ने उनको स्टॉप नहीं किया, यीशु मसीह ने उनको टोका नहीं, उल्टा कहा कि अगर ये नहीं बोलेंगे तो आज पत्थर बोल उठेंगे। और हम एक ऐसे देश में रहते हैं जहां पर पत्थर को पूजा जाता है, और यहां से हम कह सकते हैं कि पत्थर की पूजा, पत्थर की पूजा नहीं करनी चाहिए। क्यों? पत्थर खुद हमारे प्रभु की पूजा करता है। पूजा के योग्य, आराधना के योग्य, स्तुति के योग्य सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह है। और ये जो दूसरे प्रकार के लोग हैं, ये इसको हैंडल नहीं कर पाए क्योंकि वो यीशु मसीह से नफरत करते हैं। अब सब लोग मेरी तरफ देखें, एक गुट यीशु मसीह की तारीफ कर रहा है, दूसरा उसका विरोध कर रहा है। आपको क्या लगता है यीशु मसीह किससे खुश होगा? दो ग्रुप हैं। पहला ग्रुप है, पहला झुंड है जो यीशु की तारीफ कर रहा है, दूसरा झुंड है जो उनको रोक रहा है और जल रहा है यीशु मसीह से। बताओ दोनों में से यीशु मसीह कौन से झुंड से खुश होगा? पहले झुंड से, राइट? तो स्तुति कर रहे हैं, कुछ गलत थोड़ी कर रहे हैं, प्रभु की तारीफ कर रहे हैं, प्रभु का भजन कीर्तन कर रहे हैं, जय जयकार कर रहे हैं प्रभु की। अफसोस की बात है और हैरानी की भी बात है, यीशु मसीह दोनों गुट से नाखुश हैं। अरे जो ग्रुप प्रभु की तारीफ कर रहा है, प्रभु को उनकी तो तारीफ की तारीफ करनी चाहिए, वो तो कुछ गलत नहीं कर रहे। जो प्रभु की जय जयकार कर रहे हैं, प्रभु तो उनके ऊपर भी खुश नहीं है। क्यों खुश नहीं है? क्योंकि वो प्रभु को सिर्फ एक धरती का राजा समझते हैं। प्रभु ने कहा मेरा, मेरा राज तो स्वर्ग का है। मत्ती पांच छह सात में खास तौर पे स्वर्ग कैसा है, स्वर्ग राज कैसा है, प्रभु का राज्य कैसा है, उसका वर्णन किया है प्रभु ने अपनी शिक्षा पहाड़ी उपदेश में सिखाया। मत्ती पांच छह सात में प्रभु ने वर्णन किया है। दुनिया को उस शिक्षा से कोई लेन देन नहीं है। प्रभु ने कहा मेरा राज्य स्वर्ग का है, धरती का मेरा राज्य नहीं है। और वो लोग प्रभु की अगर तारीफ कर भी रहे हैं, क्योंकि प्रभु जानता है मेरे प्रियो, प्रभु अच्छे से जानता है ये लोग जो आज चिल्ला रहे हैं जय जय जयकार, जय जयकार, यीशु की जय जयकार, यीशु को पता है कुछ दिनों के बाद यही लोग होंगे जो राजा के सामने खड़े होकर क्या बोलेंगे, इसको क्रूस दो, इसको क्रूस दो, इसको क्रूस दो, इसको मार डालो, इसको मार डालो। यीशु मसीह जानता है उनकी तारीफ सिर्फ ऊपर ऊपर की है, यीशु मसीह जानता है उनकी जो जय जयकार है वो दिल की गहराइयों से सत्य पर आधारित नहीं है। और ये हमारे लिए खबरदार होने की बात है। जब तक और जितनी जय जयकार हमारी प्रभु की जय जयकार प्रभु को बिना समझे होती है, केवल ऊपर ऊपर से होती है या दिखावा के लिए होती है, प्रभु को वो ग्रहण योग्य नहीं होती है। मेरे प्रियो, इस समय आज आप और मैं यहां पर प्रभु के सामने खड़े हैं, बैठे हैं। प्रभु आपके और मेरे दिल की सच्चाई को जानता है। शायद हम अच्छा बोल पाते हैं, अच्छा गा पाते हैं, सेवा भी अच्छी कर पाते हैं, बहुत कुछ अच्छा कर पाते हैं, बातें अच्छी कर लेते हैं, लेकिन प्रभु आपके दिल की असलियत को जानता है कि इस समय प्रभु आपके दिल का राजा है कि नहीं है। प्रभु जानता है आपके दिल में विश्वास है कि नहीं है। प्रभु जानता है आपके दिल में अगर विश्वास है तो कैसा है। प्रभु जानता है अगर आपके दिल में विश्वास है तो किस, किस, किस प्रकार का वो विश्वास है। प्रभु जानता है कि आप सचमुच उससे गहरी मोहब्बत, गहरा प्यार करते हैं कि नहीं करते हैं। लेकिन एक बात को ध्यान रखें, आपकी और मेरी आराधना यदि हमारी दिल की गहराई से और सत्य पर आधारित नहीं है तो वो परमेश्वर को ग्रहण योग्य नहीं है। अगर हम केवल भीड़ के पीछे चलने वाले और एक परंपरा का पालन करने वाले विश्वासी हैं तो परमेश्वर को कि, परमेश्वर को ऐसे विश्वासियों की जरूरत नहीं है। वचन में लिखा है कि वो अपने लिए आराधकों को ढूंढता है, ऐसे आराधकों को जो आत्मा और सच्चाई से उसकी स्तुति करे। आज आपकी सच्चाई को परमेश्वर जानता है और शायद आपकी सच्चाई को आपके बिना कोई नहीं जानता, लेकिन परमेश्वर जानता है कि आप प्रभु के सामने आपके दिल की और आपके विश्वास की स्थिति और कंडीशन और हालत कैसी है। परमेश्वर ऊपर ऊपर की खुशी, ऊपर ऊपर की आराधना से बिल्कुल प्रसन्न नहीं होता। क्या आप सचमुच जानते हैं कि प्रभु कौन है? परमेश्वर दोनों गुटों से नाराज है। पहले गुट से हम देखते हैं इसको, वो नहीं कहता कि तुम, आ, वो नहीं कहता कि तुम मेरी आराधना मत करो, लेकिन वो ये कहता है मैं जो सचमुच हूं वो जानकर मेरी आराधना करो। मुझे एक नॉर्मल गुरु बाबा, मुझे बहुत से भगवानों के बीच का एक भगवान समझ के मेरी आराधना मत करो। मुझे एक महापुरुष मत कहो, मुझे अच्छा शिक्षक मत कहो, मुझे चमत्कार करने वाला मत समझो, क्योंकि मैं वही मात्र नहीं हूं। बाइबल में लिखा है कि सृष्टि करता है प्रभु यीशु मसीह। बाइबल में लिखा है कि इस पूरी कायनात को, इस पूरी सृष्टि को प्रभु यीशु ने रचा है और सारी कायनात को यीशु मसीह के लिए रचा गया है। आप और मैं प्रभु की महिमा के लिए रचे गए हैं। बाइबल में लिखा है कि स्वर्ग और पृथ्वी का सारा अधिकार यीशु मसीह को दिया गया है। बाइबल में लिखा है कि परमेश्वर इस एक दिन आएगा कि परमेश्वर पिता परमेश्वर यीशु मसीह के पैरों के नीचे सब कुछ कर देगा।
ताकि लिखा है, ताकि सब बातों में यीशु ही यीशु हो और सब बातों का सरप्रस्त, सब बातों का सरदार, सब बातों का सुप्रीम, सब बातों से ऊंचा और पहला यीशु मसीह हो। और यीशु मसीह ने अपने मुंह से कहा है, मैं ही आदि हूं, मैं ही अंत हूं, मैं ही शुरुआत हूं, मैं ही अंत हूं, मैं अल्फा हूं, मैं ओमेगा हूं। यीशु मसीह ने कहा कि मैं स्वर्ग से उतरी हुई रोटी हूं। यीशु मसीह ने कहा जो मुझे खाएगा वो कभी भूखा ना रहेगा, जो मुझे पिएगा, जो मुझे ग्रहण करेगा वो कभी प्यासा ना होगा। मेरे प्रियो, क्या आप सचमुच में यीशु कौन है इस बात को जानते हैं, या आप सिर्फ अपनी बीमारियों से छुटकारा पाने के लिए चर्च में आते हैं? अगर आप अपनी बीमारी से नहीं छुटकारा पाते हैं लेकिन यीशु पस-, यीशु मसीह पर विश्वास करते हुए मर जाते हैं, आप स्वर्ग में जाएंगे। लेकिन अगर आप बीमारियों पे बीमारी पाकर चंगे हो जाएं, लेकिन यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता, अपना प्रभु, अपना मालिक, अपना मसीह, अपना गुरु, अपना दाता, अपना सब कुछ नहीं समझा, तो सौ बीमारियां आकर के आपकी प्रभु ठीक कर देगा, लेकिन आप स्वर्ग में नहीं पहुंचेंगे। इसलिए बीमार होकर लेकिन विश्वास में रहकर मरना बेहतर है, बजाय इसके कि हम प्रभु की आशीषें पाएं, आशीषें पाएं, आशीषें पाएं, लेकिन अंत में हम अपने आसमानी मकान तक ना पहुंचें। इसलिए मेरे प्रियो, कौन है प्रभु, इस बात को हमें जानना बहुत जरूरी है और उसकी आराधना करनी है, बट ट्रू, सचमुच में वो कौन है उसकी आराधना करनी है। केवल दुनियावी समझ के साथ उसकी आराधना को नहीं करना है। आम जनता प्रभु की स्तुति कर रही है, फरीसी अगुवे सहन नहीं कर सकते हैं, लेकिन प्रभु दोनों गुटों से, दोनों ग्रुप से प्रभु नाखुश हैं। प्रभु इसलिए, प्रभु क्यों नाखुश हैं? क्योंकि वो दोनों गुट समझ नहीं पाए कि वो कौन है। अपनी बाइबल खोलें और ध्यान से देखिए, लूका 19 उसके 40 में क्या लिखा है, 40 में क्या लिखा है। और उन्हें फिर कुछ कहने, और उन्हें फिर उससे, सॉरी 40, उसने उन्हें उत्तर दिया, मैं तुमसे कहता हूं यदि ये चुप रहे तो पत्थर चिल्ला उठेंगे। ओके, क्या लिखा है? जब वे निकट आया तो क्या लिखा है? वो नगर को देखकर रोया। इधर देखो सारे, प्रभु की जय जयकार हो रही है, पूरा नगर नहीं पूरा देश नगर में जमा है, पूरा देश, कुछ लोग बाहर के देश से भी आए हुए थे, मतलब हजारों लोग प्रभु की जय जयकार कर रहे हैं।
और प्रभु उनकी जय जयकार से नाखुश है, उल्टा प्रभु उनकी जय जयकार को दूर से प्रभु ने देखा, ढलान पर से, ऊंची ढलान पर से प्रभु ने नगर को देखा और देखा नगर में तो बड़ा हुल्लड़ जमा हुआ है, नगर में तो मेला लगा हुआ है, आत्मिक मेला लगा हुआ है, और ये मेरी जय जयकार कर रहे हैं, मेरा स्वागत होने वाला है। प्रभु उनसे सिर्फ नाखुश ही नहीं है, प्रभु उनके लिए रो रहे हैं। ऐसा ही लिखा है, नगर को देखकर क्या लिखा है? नगर को देखकर रोया। यहां पर पूरा देश प्रभु की तारीफ कर रहा है, प्रभु को अच्छा नहीं लग रहा, क्योंकि प्रभु दिल में क्या है उसे जानता है। और ये लोग जो हैं ये जय जयकार तो कर रहे हैं, किसकी जय जयकार कर रहे हैं इनको पता भी नहीं है। They don't know who, who this is, जिसकी तारीफ हो रही है उसको जानते ही नहीं है वो। इसलिए क्या लिखा है, सुनिए ध्यान से, उन्नीस के, अ, इकतालीस में, जब वे निकट के नगर आया तो नगर को देखकर उस पर रोया और कहा, क्या ही भला होता यरूशलेम कि तू, हाँ तू इसी दिन में कुशल की बातों को जानता, परंतु अब वे तेरी आंखों से छिप गई हैं, क्योंकि वे दिन तुझ पर आएंगे कि तेरे बैरी मोर्चा बांधकर तुझे घेर लेंगे और चारों ओर से तुझे दबाएंगे और तुझे तेरे बालकों और जो कुछ तुझ में है मिट्टी में मिला देंगे और तुझ पर पत्थर में पत्थर पर पत्थर भी ना छोड़ेंगे। क्योंकि अब सुनो, क्योंकि तूने उस अवसर को जो जब तुझ पर कृपा दृष्टि की गई तूने उसको ना पहचाना। मतलब यरूशलेम, तेरे नगर में मैंने सेवा की, तेरे देश में मैं पैदा हुआ। यरूशलेम, मैं परमेश्वर हूं, परमेश्वर का पुत्र हूं, जो कुमारी मरियम के द्वारा इस धरती पर तुझे बचाने के लिए आया। मैंने तुझे स्वर्गराज का भेद बताया, मैंने तुझे परमेश्वर का प्रेम दिखाया, मैंने परमेश्वर का बहुबल, परमेश्वर की सामर्थ मैंने तेरे सामने अपने कामों में दिखाई। मैंने तुझसे प्रेम किया यरूशलेम, लेकिन तुझ पर कृपा दृष्टि हुई पर तू मुझे पहचान नहीं पाया। और जब हम प्रभु को नहीं पहचानते हैं कि वो कौन है, परमेश्वर आज भी हमारे ऊपर दुखित होता है। इसीलिए वचन में लिखा हुआ कि पवित्र आत्मा को कभी शोकित मत करना। पवित्र आत्मा कब शोकित होता है? हम जब उसको पहचानते नहीं, हम जब उसके सामने समर्पण नहीं करते, हम जब मसीही होकर भी गैर मसीही जैसी चाल चलते हैं, हम जब मुंह पर प्रभु का नाम लेकर जब हमारे पैसों में हम जब धांधली करते हैं, हम जब किसी का पैसा लेकर उनसे उनको लौटाते नहीं हैं, हम, हम जब अपने पति या पत्नी से बेवफाई करते हैं, हम जब कहीं और हमारा बाहर किसी और को हम पसंद करते हैं, या जब मुंह से गालियां निकालते हैं, या अपने अपनी पवित्र आत्मा के देह को शराब का घर बनाते हैं, या अपने मुंह से गालियां निकालते हैं, या बे, अ, एक बुरी भावना को हमारे अंदर किसी के प्रति जब हम रखते हैं, जब हम किसी की सहायता करने के लिए तैयार नहीं होते, हम तब यीशु मसीह को पहचानने से इनकार करते हैं। क्यों? क्योंकि यीशु मसीह इस धरती पर पापियों को बचाने आया, लेकिन कंगालों को अपना प्रेम दिखाने आया। जब हमारे अंदर प्रेम नहीं, हम यीशु मसीह को नकारते हैं। प्रभु ने कहा कि जब तुम एक दूसरे से प्रेम करोगे तो तब पता चलेगा दूसरों को कि तुम मेरे चेले हो। इसलिए मेरे प्रियो, क्या हम सचमुच परमेश्वर को जानते हैं? यीशु मसीह यरूशलेम नगर पर जब रो रहा था तो ध्यान से सुनो, वो आपके ऊपर रो रहा था, वो मेरे ऊपर रो रहा था, वो Gurgaon शहर के ऊपर रो रहा था, वो इस दुनिया की इस, इस दुनिया की आत्मिक अंधेपन पर रो रहा था। क्योंकि सिर्फ यरूशलेम ने यीशु मसीह को नहीं पहचाना, ऐसा नहीं है, पूरी दुनिया ने यीशु मसीह को ठुकरा दिया, पूरी दुनिया ने यीशु मसीह को पहचाना नहीं, पूरी दुनिया पाप में पड़ी हुई थी। यीशु मसीह केवल यरूशलेम के पाप पर नहीं, हमारे पाप के लिए रो रहा था। और दूसरी बात, यीशु मसीह क्योंकि वो परमेश्वर है, वो जानता है कि आने वाले दिनों में क्या होने वाला है, और इसलिए यीशु मसीह को मालूम था कि उस दिन के लगभग 40-45 साल के अंदर अंदर यीशु मसीह को मालूम है कि यरूशलेम नगर नष्ट कर दिया जाएगा। और हम सब जानते हैं कि 70 साल में, मतलब यीशु मसीह जब पैदा हुआ उसके 70 साल के बाद, या यीशु मसीह के मर जाने और जी उठने के 35-40 साल के बाद, हम जानते हैं कि बहुत बड़ा हमला हुआ था और यरूशलेम नगर तबाह हो चुका था। और वही भविष्यवाणी प्रभु ने की थी। प्रभु इसलिए उनके ऊपर रो रहा था क्योंकि परमेश्वर जिस नगर में पैदा हुआ, परमेश्वर जिस नगर में अपने लोगों के बीच इमैनुअल होकर के आया, उन लोगों ने प्रभु को पहचाना नहीं। वचन में लिखा है कि वो अपनों में आया लेकिन अपनों ने उसे ग्रहण नहीं किया। लेकिन यह भी लिखा है कि जितनों ने उसे ग्रहण किया उसने उन्हें परमेश्वर के पुत्र पुत्री होने का अधिकार दिया है। हालेलुया। यदि आज आप यीशु मसीह को ग्रहण कर चुके हैं, यदि आप आज यीशु मसीह को स्वीकार कर चुके हैं, तो आप परमेश्वर के पुत्र और पुत्री बन चुके हैं। हालेलुया। तो यीशु मसीह दोनों गुटों से नाखुश है, दोनों गुटों से वो इंप्रेस्ड नहीं है। वो जानता है कि ये जो लोग स्तुति स्तुति चिल्ला रहे हैं यही लोग होंगे जब मेरे, जब मुझे पेश किया जाएगा पेंतुस पिलातुस के सामने, तो यही लोग हैं जो बोलेंगे इसे क्रूस दो, इसे क्रूस दो। यीशु मसीह उनके दिल की कठोरता को और उनके आत्मिक अंधेपन को अच्छे से जानता है, इसलिए ऊपर ऊपर की शब्दों और आवाज करने वाली और दिखावा करने वाली आराधना से उसके दिल को कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आज आपके दिल से उसकी आराधना स्तुति होती है तो जरूर वो उससे प्रसन्न होता है, परंतु अगर नहीं तो पवित्र आत्मा आज शोकित है आपके ऊपर, पर चाहता है और आपकी मदद भी करेगा कि आप प्रभु की नजदीकी में बढ़ सको।
क्या सीखते हैं हम इससे आज? हम इससे क्या सीखते हैं? फटाफट हम पांच बात, चार बातों को देखेंगे। क्या हम, मैं बोल चुका हूं इसके ऊपर, क्या हम सचमुच यीशु मसीह को सही तरीके से पहचान चुके हैं कि वो परमेश्वर का पुत्र है, सृष्टि करता है, कुंवारी के द्वारा धरती पे आया, पवित्र जीवन जिया, अपनी जवानी में उसने दुनिया भर के पापों के लिए अपने आप को बलिदान किया और अपने मरने के तीसरे दिन मुर्दों में से जीवित हुआ। 40 दिन तक जिंदा होने के बाद 500 लोगों को उसने दर्शन दिया। उसके बाद अपने चेलों की गवाही में अपने चेलों के देखते देखते स्वर्ग में उठा लिया गया। आज पिता की दाहिनी ओर विराजमान है और हमारे लिए प्रार्थना करता है और हमारे लिए स्थान तैयार करता है, और उस दिन जो दिन प्रभु ने ठहराया है वो धरती पर फिर से वापस आने वाला है। क्या हम विश्वास करते हैं कि वचन के अनुसार वो जब धरती पर वापस आएगा तो इस धरती पर एक हजार साल तक, वन थाउजेंड ईयर्स, एक हजार साल तक यीशु मसीह यहां पर सुनहरा युग लेकर के आएगा। एक सुनहरा राज्य होगा उसका इस धरती पर, जिस पे आप और मैं हम, जिस पे वो, वो शासन करेगा। और उसके बाद एक आत्मिक महायुद्ध होने वाला है जिसमें परमेश्वर शैतान को हमेशा के लिए उसे आग की झील में डाल दिया जाएगा, साथ में उसकी दुष्ट आत्माओं को, और साथ में विश्वास ना करने वालों को, और साथ में झूठे प्रचारकों को, और साथ में वो सब लोग जो झूठी शिक्षा का पालन करते हैं। उसके बाद एक नई पृथ्वी और एक नया आकाश होगा, और उसके बाद अनंत काल के राज्य में हम हमेशा के लिए प्रवेश कर जाएंगे, जहां पर लिखा है कोई भी आंसू ना होगा। हालेलुया। और जहां पर कोई बीमारी नहीं होगी। हालेलुया। जहां पर सूरज और चांद ना होगा, जहां पर मृत्यु ना होगी, जहां प्रभु और प्रभु के लोग परमेश्वर की अधीनता में हमेशा हमेशा के लिए राज्य करेंगे। हालेलुया। क्या यह है हमारा विश्वास? या फिर हमारा विश्वास यही है, यीशु मसीह पे विश्वास कर लो बीमारियां दूर हो जाएंगी, यीशु मसीह पे विश्वास कर लो घर में सब ठीक हो जाएगा, यीशु मसीह पे विश्वास कर लो कर्जे खत्म हो जाएंगे। अगर आपका विश्वास यहीं तक अड़े हो, अगर यहीं पे अटके हो, तो तुम गरीब हो, बहुत गरीब हो। शायद तुम प्रभु की आशीष पाकर अमीर हो जाओगे, लेकिन तब भी बहुत गरीब हो, क्योंकि तुमने प्रभु को केवल धरती तक का राजा सीमित करके बनाया हुआ है। लेकिन प्रभु का राज्य स्वर्ग का है। दूसरी बात, क्या यीशु मसीह के लिए हमारी तारीफ, ये मैं बोल चुका हूं, क्या यीशु मसीह के लिए हमारी तारीफ स्वर्ग के दृष्टिकोण से होती है या केवल आर्थिक या जमीनी या सांसारिक बरकतों के लिए होती है? इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूं। तीसरी बात, कहीं हम दूसरों के लिए यीशु की आराधना करने के लिए ठोकर का कारण या रुकावट तो नहीं बन रहे? जो फरीसी लोग थे ना, फरीसी लोगों को बल्कि लोगों की मदद करनी चाहिए थी, करो प्रभु की आराधना, यही है सब कुछ, लेकिन उल्टा वो लोगों को रोक रहे थे।
उसी प्रकार आज आप और मैं जो प्रभु को जानते हैं, अपने शब्दों और विशेष रूप से अपने व्यवहार से बहुतों को प्रभु के पास आने के लिए रोकते हैं और जो प्रभु में हैं उन्हें बढ़ने नहीं देते। हमारे ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, हम किस प्रकार का जीवन जीते हैं। हमारे ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, हम किन शब्दों का प्रयोग करते हैं। हमारे ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, हम अपने पैसों को किस प्रकार इस्तेमाल करते हैं। हमारे ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, हमारे बच्चों को हम प्रभु के डर भय में चला रहे हैं कि नहीं चला रहे हैं। ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि हमारा परिवार एक मसीही परिवार है कि नहीं है। ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, क्योंकि मसीह, मसीहत में चलना, प्रभु में आना केवल एक, एक संडे के प्रोग्राम को अटेंड करना, कपड़े पहनकर नहा धो, नहा धोकर एक जश्न में, जश्न में आना और फिर घर चले जाना, ये नहीं है मसीहत। मसीह, मसीहत का मतलब है प्रभु के साथ चलना, प्रभु के साथ बातें करना, प्रभु के लिए जीना। क्या हम इस बात को समझते हैं? और चौथी बात, जो यीशु मसीह को, जो यीशु मसीह को नहीं पहचानते हैं, क्या हम उनके लिए दुख महसूस करके आंसू बहाते हुए प्रार्थना करते हैं? ध्यान से सुनो, जब यीशु मसीह नगर में आया, यीशु मसीह ने जब नगर में प्रवेश किया तो यीशु मसीह ने यरूशलेम के अंधेपन को, यरूशलेम के डेडनेस को, मरेपन को देखा। पापों में पड़ा हुआ है, झूठी भक्ति कर रहा है, इन्हें संसारिक शासन ज्यादा पसंद है, इन्हें संसार की बरकतें ज्यादा पसंद है, इन्हें केवल चमत्कार चाहिए। इस बात को देखकर यीशु मसीह रो रहा था। आज आप और मैं प्रभु को जानते हैं, सच्चाई को जानते हैं। आज आप और मैं जानते हैं यीशु कौन है, परमेश्वर का पुत्र है। हम जानते हैं वो हमारे पापों के लिए मारा गया, गाड़ा गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। हम जानते हैं कि वो जिंदा है। लेकिन अगर आज हम सच्चाई को जानते हैं तो क्या वो लोग जो सच्चाई को नहीं जानते, क्या उनके लिए हमारे दिल में एक तड़प है, एक परेशानी होती है हमारे दिल के अंदर कि वो क्यों नहीं जानते सच्चे प्रभु को? क्या हम रोते हैं इस Gurgaon शहर के लिए? प्रभु यरूशलेम के लिए रोया, क्या हम Gurgaon के लिए कभी रोते हैं? क्या हम सचमुच चिंता करते हैं इस बात की कि हमारे शहर जो अंधकार में डूबा हुआ है, एक हजार में से केवल एक आदमी उत्तर भारत में प्रभु यीशु मसीह को जानता है? जस्ट पॉइंट वन परसेंट, एक हजार लोगों में से एक व्यक्ति यीशु मसीह को जानता है। क्या ये, ये बात हमें अंदर से हमें तोड़ती है? हमें क्या बोझ महसूस होता है? प्रभु तेरा राज्य आए, लोग तुझे जाने। प्रभु ऐसा काम कर, अपने आत्मा को उंडेल, तेरा वचन दूर दूर तक जाए परमेश्वर, ताकि उत्तर भारत में मसीहियों की गिनती बढ़ सके और हर जन प्रभु को जान सके।
क्या हमारे अंदर जो पाप में पड़े हुए हैं और जो मूर्ति पूजा में पड़े हुए हैं, क्या उनके लिए हमारा दिल कभी रोता है? ये है पाम संडे का अर्थ, ये है खजूरी रविवार का अर्थ। वो राजा है, बट वो धरती का और धरती जैसा राजा नहीं है, वो स्वर्ग का राजा है। अगर चाहिए प्रभु के पास आओ, अगर केवल धरती की बरकतें चाहिए तो अपना समय बर्बाद मत करो, पश्चाताप करो, प्रभु के पास आओ। और जो प्रभु को नहीं जानते उनके लिए हमारे अंदर एक तड़प होनी चाहिए और हमें संसार के लिए, इस दुनिया के लिए हमें प्रार्थना करनी चाहिए। आइए हम अपना सत्संग समाप्त करेंगे। सब लोग खड़े।